नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश है आज 18 अगस्त सुबह 6 बजे राजस्थान की खास खबरें। भारतीय चिकित्सा संघ यानी आईएमए द्वारा कोलकाता में एक ट्रेनी डॉक्टर के साथ बलात्कार और हत्या के मामले में न्याय की मांग को लेकर पूरे भारत में चल रही हड़ताल आज सुबह 6 बजे समाप्त हो गई। हड़ताल का व्यापक असर पूरे देश में दिखाई दिया। अस्पतालों में रोगियों की भारी भीड़ नजर आई। आमजन को हड़ताल के कारण भारी परेशानी का सामना करना पड़ा। हड़ताल के चलते देश में इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की ओर से प्राइवेट अस्पताल और लैब 24 घंटों तक बंद रहे। इमरजेंसी के अलावा अन्य किसी तरह की सेवाएं प्राइवेट अस्पतालों में उपलब्ध नहीं हुई। आईएमए की मांग की कि सभी अस्पतालों की सुरक्षा प्रोटोकॉल किसी हवाई अड्डे से कम नहीं होने चाहिए। आईएमए के राष्ट्रीय अध्यक्ष आरवी अशोकन ने कहा, सीसीटीवी सुरक्षा कर्मियों की तैनाती और प्रोटोकॉल का पालन किया जा सकता है। आईएमए के अनुसार आपातकालीन और दुर्घटना वाले मामलों में काम हुआ, लेकिन कोई ओपीडी नहीं हुई। अलवर एसीबी कोर्ट ने रिश्वत मामले में पटवारी को चार साल की जेल व दस हजार रुपये आर्थिक दंड से दंडित किया है। विशिष्ट लोक अभियोजक शारदा गोयल ने बताया कि परिवादी अमर सिंह निवासी पैतपुर ने एसीबी में दी शिकायत में बताया था कि पटवारी नंदलाल पुत्र रामजीलाल यादव ने इंतकाल खुलवाने की एवज में पंद्रह हजार रुपये रिश्वत मांगी है। इसके बाद दस हजार रुपये देना तय हुआ। इसके पुष्टि करने के बाद पटवारी को एसीबी टीम ने अरेस्ट कर लिया। प्रकरण में अभियोजन की तरफ से पंद्रह गवाहों को पेश किया गया। इसके बाद एसीबी कोर्ट ने पटवारी को चार साल की सजा सुनाते हुए दस हजार रुपये के आर्थिक दंड से भी दंडित किया है। पेरिस ओलंपिक में कुश्ती के फाइनल मुकाबले से पहले डिस्क्वालीफाई हुई विनेश फोगाट की वतन वापसी हो गई है। वे दिल्ली एयरपोर्ट से बाहर आई तो अपने साथी रेसलर साक्षी मलिक ने गले लगाकर रोने लगी। इसके बाद विनेश ओपन जीप में रवाना हो गई। दिल्ली एयरपोर्ट पर स्वागत देख विनेश ने कहा, पूरे देशवासियों का बहुत बहुत धन्यवाद, मैं बहुत भाग्यशाली हूँ। वहीं दिल्ली एयरपोर्ट से विनेश के पैतृक गांव बलाली तक करीब 125 किलोमीटर के रास्ते में उनका जगह जगह स्वागत हुआ। गांव के खेल स्टेडियम में भव्य कार्यक्रम रखा गया था। हालांकि एक दिन पहले ही आचार संहिता लग जाने के कारण राज्य सरकार इन कार्यक्रमों में शामिल नहीं हो रही है। सीएम नायब सैनी ने कुछ दिन पहले विनेश को चार करोड़ रुपए और सरकारी नौकरी का ऐलान किया था। पाली जिले में चौदह साल की अपनी नाबालिग बेटी से रेप कर उसे गर्भवती करने वाले सैंतालीस साल के कलयुगी पिता को जज सचिन गुप्ता ने बीस साल की सजा और अठारह हजार रुपये के जुर्माने की सजा सुनाई। घटना के बाद पुलिस और सखी सेंटर में दिए अपने बयान में पीड़िता कोर्ट में मुकर गई, लेकिन पुलिस ने डीएनए और पीड़िता के गर्भपात की रिपोर्ट पेश की, जिसके आधार पर पोक्सो कोर्ट के विशेष न्यायाधीश सचिन गुप्ता ने अभियुक्त को सजा सुनाई। पाली पोक्सो कोर्ट संख्या एक के विशिष्ट लोक अभियोजक संदीप नेहरा ने बताया कि अगस्त 2023 को 14 साल की एक नाबालिग को पेट दर्द होने पर उसके माता-पिता उसे बांगड़ हॉस्पिटल लेकर पहुंचे, जहां सोनोग्राफी में पता चला कि नाबालिग गर्भवती है। सखी सेंटर में काउंसलिंग और पुलिस को दिए बयान में नाबालिग ने बताया कि पिता ने रात के समय उसके साथ गंदा काम किया, डर के मारे उसने मां को नहीं बताया। इस पर पिता ने कई बार गलत काम किया। हरियाणा में विधानसभा चुनाव की घोषणा होते ही प्रदेश के 1.20 लाख कर्मचारियों की नौकरी की सुरक्षा पर संकट मंडराने लगा है। सीएम नायब सिंह सैनी की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में सरकारी विभागों, बोर्डों, निगमों और संस्थाओं में पाँच साल से अधिक समय से कार्यरत 1.20 लाख अस्थायी कर्मचारियों की नौकरी की सुरक्षा देने के लिए अध्यादेश को मंजूरी दे दी गई है। इसकी अधिसूचना 14 अगस्त को जारी कर दी गई। अगले दिन 15 अगस्त को छुट्टी थी और 16 अगस्त की शाम को आदर्श आचार संहिता लागू हो गई। इस वजह से अब 1.20 लाख कर्मचारियों को जॉब सिक्योरिटी मिलने में पेंच फंस गया है। आदर्श चुनाव आचार संहिता लागू होने के बाद सामान्य तौर पर संबंधित अफसर इस तरह के आदेश जारी करने से बचते हैं। उन्हें पता होता है कि इस तरह के मामलों में कंट्रोवर्सी तैयार हो जाती है। कोटा जिले में युवक पर जानलेवा हमले के करीब आठ साल पुराने मामले में तीन आरोपियों रविंद्र सिंह, रॉकी उर्फ राहुल निवासी गायत्री विहार बोरखेड़ा व सद्दाम अंसारी निवासी तालापाड़ा बारह को सात सात साल के कठोर कारावास की सजा और कुल छप्पन हजार के अर्थदंड से दंडित किया है। मामले के अनुसार शशांक सोनी ने 30 जून 2016 को दादाबाड़ी थाने में शिकायत दी कि रात को वह अपने ससुराल प्रतापनगर दादाबाड़ी आया था, घर के बाहर कार की सीट पर बैठा था। तब साला रवि सोनी अपनी एक्टिवा पर घर आया। उसके आते ही घात लगाए बैठे दो युवकों ने उस पर डंडे से हमला कर दिया। बीच बचाव करने पर आरोपियों ने पिस्टल से फायर कर दिया, जो साले की कनपटी के पास लगी। वह गंभीर घायल हो गया और आरोपी भाग गए। साले को गंभीर घायल में अस्पताल पहुंचाया। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू की। आरोपियों को गिरफ्तार कर उनके खिलाफ कोर्ट में चालान पेश किया। राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा सहायक सांख्यिकी अधिकारी प्रतियोगी परीक्षा 2024 का आयोजन 25 अगस्त को प्रातः 11 से 1:30 बजे तक अजमेर व जयपुर जिला मुख्यालय पर किया जाएगा। परीक्षा में ओएमआर शीट के पांचवें विकल्प को भरने के लिए 10 मिनट का अतिरिक्त समय दिया जाएगा। आयोग के मुख्य परीक्षा नियंत्रक आशुतोष गुप्ता ने बताया कि अभ्यर्थी परीक्षा के लिए आवंटित जिले की जानकारी आज से एसएसओ पोर्टल पर लॉगिन कर प्राप्त कर सकेंगे। परीक्षा के प्रवेश पत्र आयोग की वेबसाइट व एसएसओ पोर्टल पर 22 अगस्त को जारी किए जाएंगे। प्रवेश पत्र आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध एडमिट कार्ड लिंक के माध्यम से आवेदन पत्र क्रमांक व जन्म दिनांक प्रविष्ट कर डाउनलोड किए जा सकेंगे। श्रीगंगानगर जिले के सूरतगढ़ में विदेश भेजने के नाम पर ठगी का मामला सामने आया। सूरतगढ़ सिटी थाना पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार सूरतगढ़ निवासी पूनम पत्नी संतलाल ने विजयनगर निवासी नवदीप सिंह के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया है। पूनम का कहना है कि उसने विदेश जाना था, आरोपित नवदीप सिंह ने उसको विदेश भेजने का विश्वास दिलाया। पूनम का आरोप है कि विदेश भेजने का झांसा देकर आरोपियों ने 31 अक्टूबर 2022 से लेकर 3 जुलाई 2024 तक उससे 4 लाख रुपयों की धोखाधड़ी की। पुलिस ने बताया कि इस मामले की जांच सहायक उप निरीक्षक मनसाराम कर रहे हैं। पुलिस का कहना है कि पीड़िता द्वारा लगाए गए आरोपों की जांच की जा रही है। पंजाब के बठिंडा जिले के गांव राय के कला में एक स्कूल वैन ने साइकिल पर जा रहे 11 साल के बच्चे को टक्कर मार दी। हादसे में बच्चे की मौत हो गई। पुलिस ने वैन ड्राइवर, वैन मालिक और स्कूल मालिक को नामजद किया है। थाना नंदगढ़ पुलिस को मृतक बच्चे की मां किंदर कौर ने बताया कि उसका बेटा हरमन सरकारी सीनियर सेकेंडरी स्कूल में पढ़ता था। स्कूल की छुट्टी के बाद हरमन साइकिल से घर आ रहा था। रास्ते में खुशकरण सिंह ने स्कूल बस को उसको टक्कर मार दी, जिससे उसकी मौत हो गई। थाना नंदगढ़ के सहायक थानेदार चरणजीत सिंह ने बताया कि वैन चालक खुशकरण सिंह, वैन मालिक सुरजीत सिंह और स्कूल मालिक बलविंदर सिंह के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है, लेकिन अभी तक किसी की भी गिरफ्तारी नहीं हुई है। मामले की जांच की जा रही है। पाली जिले में 14 साल की नाबालिग लड़की को डरा धमकाकर 40 साल के आरोपी ने 3-4 महीने से कई बार रेप किया। लड़की 3 महीने की प्रेग्नेंट है। मारवाड़ जंक्शन एसएचओ सरोज बैरवा ने बताया कि थाना इलाके में रहने वाली लड़की के पिता ने दी रिपोर्ट में बताया कि मेरी 14 साल की बेटी को डरा धमकाकर आरोपी 40 वर्षीय राजूराम सुथार ने पिछले 3-4 महीने में कई बार रेप किया। इससे बेटी 3 महीने की गर्भवती हो गई। आरोपी के डर से बेटी ने घर में किसी को भी अपने साथ हुई जाति के बारे में नहीं बताया। बेटी के पेट पर जब मां की नजर पड़ी तो शक हुआ। बेटी से पूछताछ की तो उसने घटना के बारे में बताया। पुलिस ने पीड़िता के पिता की रिपोर्ट पर मामला दर्ज कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी है।